हलौ एव्रिवेंज आज लेंच के लिए मम्मी यहाँ पर तyारी कर रही है यह है लाल साग जो मैंने लाया था कली मार्कित से आजरी पर मम्मी अच्छे से चेक कर रहे है ताकि कोई कीला भगधर तो नहीं है और फिर इसके कर लेगी चॉपिगा। और इसाग को ममी बनाती है लजसन और प्याज के साथ और बहुत ही टेस्टी बनती है ये साथ और ये साग बहुत ही ज्यादा हेल्दी भी होता है हमारे लिए और दूसरे साइड मैं यहापे करी हूँ फिश को अच्छे से फ्राइज क यहाँ पर था एक होल फिश इसमें निक तुमक के साथ अच्छे से मैरिनेट करके रखा हुआ है और फिश हेड को हो जाने के बाद मैं कर लूँगी बैच पाई बैच सारे फिश को फ्राइए यहां पर मैं कर लूँगी कुछ वेजडेबल्स को चॉप अलू को चॉपिंग कर लूँगी और साथ में टमाटर भी क्यो कि यहां पर थोड़ा तेल कम लग रहा था मुझे सो मैंने उपर से और भी थोड़ा डाल दिया है तो यहां पर आप देख सकते हैं ओलड़ी एक-दो बैच मैंने रखा हुआ है फ्राइय करती हूँ यानि की थोड़ा सा डिप फ्राइय करती हूँ और सब्जी जो मैंने काटा था और लेटी मैंने सारे सब्जीयों को धोबी लिया है मैंने यहाँ पर चॉप करके रखा हुआ है एक बड़ा साज का प्याज और इसे मैं कर लूँगे थोड़ा सा राफली पेस यहाँ पर फिश का कलर देखिए कितना अच्छा आया है और गाइस मैंने यहाँ पर चरह दिया है कड़ाई और अभी कर लेह हूं अच्छे से भुनाई सारे मसालों की और मसालों को फ्राई करते टाइम में बीच बीच में डाल रही थी थोड़ा सा पानी का चीटा भी ताकि मसाले जलेना और मसाले जल जाने से हो जाएगा पूरा कड़ी बेकार और कड़ी हो जाएगा बिलकुल करवा और एक बार सारे मसाले अच्छे से पक जाने से अभी मैं यहाँ पर डाल ले हूँ कटे हुए आलू और उसको भी कर लोंगी मसालों के साथ मिक्स और अभी आलो के साथ सारे इ पिश्करी का फाइनल लूप और आपको वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट जरूर कीजिए आज का तो लंज हमारे यही था आपका लंज आइटेम अज क्या था मुझे कमेंट करना मत भूलना गाईस बाई